आयोधिया में 22 जन्वरी को भगवान राम लला मंदिर की प्रानपतिस्टा होने जा रही है जहाँ पर पूरे देश भर में राम मंदिर आयोजन को लेकर आमंतन दिया जा रहे हैं महीं पर कॉंग्रेस के पूर्व रास्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी और वरतमान कॉंग्रेस रास्टी अध्यक्ष मलिका आरजुन खडगे ने अयोधिया राम मंदिर के आमंतन पर मना कर दिया है हाला कि कॉंग्रेस के वरिष्ट निताओं ने अयोधिया जाने में कोई बात कर रहे हैं दरसल कॉंग्रेस शहर अध्यक्षर सुर्जी सीह चड्डा ने बताया कि 22 जनवरी को हम लोगा स्थानी इस्थर पर कॉंग्रेस का रियाले और गांधी भवन पर विद्यू साथ सज्जा और दीपक लगा कर सुंदरकान का पाट करेंगे साथ ही भगवान श्र राम का वर्ष भर का केलेंडर भी जारी करेंगे कॉंग्रेस शहर अध्यक्षर ने कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी राम मंदीर का कोई विरोध दही कर रही है लेकिन सभी संकराचारिय वहां जाने को तयार नहीं है और धर्म शास्त के हिसाब से राम लला की पान जाएगी और सेक्ड़ों और हजारों की तादाद में कॉंग्रेस के जो कारी करता है वह आयोध्या में दर्शन के लिए जाएंगे अगर सभी शंकराचारे वहां जाने को तयार नहीं है धर्म शास्त के हिसाब से राम लला की प्रान प्रतिष्टा नहीं हो रही है तो निश्चित रूप से कॉंग्रेस ने भी यही का है कि जिस दिन उसका शिकर बन जाएगा उसका पूर्णता उसको राम मंदिर को निर्मा ताजा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें जेसार ताइंस और साथी मोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को दबाएं